नमस्कार दोस्तों, मैं doctor Komal Behl, welcome to my YouTube channel Shri Ayurveda. India का पहला ऐसा यूट्यूब चैनल जो कि आपको फ्री ऑफ कॉस्ट एमडी की कोचिंग प्रोवाइड कर रहा है। दोस्तों, अब तक हमारे पैथोलॉजी और एनाटॉमी के लेक्चर्स जो है वो कंप्लीट हो चुके हैं और सारे लेक्चर्स का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर आपको हमारा WhatsApp GROUP ज्वाइन करना है उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपका कोई भी लेक्चर मिस ना हो तो इसीलिए हम एडिशनली WhatsApp GROUP में भी अपने वीडियो के लिंक्स देते रहते हैं। दोस्तों, हमारे ये जो मॉडर्न के दो सब्जेक्ट्स हैं, पैथोलॉजी और एनाटॉमी, ये कंप्लीट होने के बाद अब मैं स्टार्ट कर रही हूँ अष्टांग हृदय, ठीक है। और फिर बाकी के जो मॉडर्न के सब्जेक्ट्स हैं जैसे कि सर्जरी है, ईएनटी है, Medicine है, फिजियोलॉजी है, ये भी मैं साथ में स्टार्ट करूंगी आफ्टर अष्टांग हृदय। तो ऑल्टरनेटिवली हम लोग क्या कर रहे हैं कि मॉडर्न स्टार्ट किया, फिर उसके बाद आयुर्वेदा जो है वो स्टार्ट किया, फिर उसके बाद फिर से मॉडर्न स्टार्ट करेंगे, फिर आयुर्वेदा लेंगे, क्योंकि इस साल जो 2024 है और, अ, जो पिछले 3-4 साल है उसमें जो AIAPGET का पैटर्न देखा गया है उसमें मॉडर्न के, अ, 15 से 20 क्वेश्चंस आते ही हैं, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट, अ, जो पार्ट है वो कैरी करते हैं, ठीक है, रैंकिंग के लिए, स्पेशली टॉप रैंकिंग के लिए। इस साल 2024 में अगर देखा जाए तो 20 क्वेश्चन सिर्फ मॉडर्न में से आए थे, ठीक है। तो हम लोग जो है मॉडर्न नहीं मिस करना चाहते हैं और इसीलिए मॉडर्न और आयुर्वेदा दोनों को साथ लेकर चलेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अष्टांग हृदय। अष्टांग हृदय का जो आज का लेक्चर है ये आपको मैं एक, अ, अच्छे से बताऊंगी कि अष्टांग हृदय और अष्टांग संग्रह जो है इसके क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, क्या इंपॉर्टेंट टीकाएं हैं, इसके, अ, कितने स्थान हैं और कितने चैप्टर्स हैं, ठीक है। ये सारा कुछ इसमें बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही इजी वे में मैं आपको पढ़ाऊंगी, कंसेप्ट क्लियर करवाऊंगी और इसी चैप्टर, इसी लेक्चर में आपको लर्न भी करवाऊंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, अगर हम अष्टांग संग्रह और अष्टांग हृदय इन दोनों में कंपेयर करते हैं तो अष्टांग संग्रह जो है ये वृद्ध वाग्भट ने इसकी रचना करी है छठी शताब्दी में। फिर बाद में अष्टांग हृदय आई है 7वीं शताब्दी में, जिसकी रचना वाग्भट ने करी है, ठीक है। संग्रह is older and Hriday is younger, इतना आपने याद रखना है, ठीक है। सेकंड पॉइंट ये है कि अष्टांग संग्रह और हृदय ये चरक और सुश्रुत के विचारों का संकलन है। मतलब कि चरक ने जो विचार दिया आयुर्वेद पे, जो सुश्रुत जी ने विचार दिया आयुर्वेद पे, दोनों को मिक्स करके लिखा है वाग्भट ने अष्टांग संग्रह, अष्टांग हृदय, ठीक है। तीसरा पॉइंट ये है कि अष्टांग संग्रह डिटेल्ड में है, ठीक है, उसको कंसाइज फॉर्म में लिखकर जो ग्रंथ बना वो है अष्टांग हृदय, ठीक है। तो इसमें हम कहेंगे कि अष्टांग हृदय जो है ये संग्रह का संक्षिप्त पदमय रूप है, ठीक है, संक्षिप्त पदमय रूप है। एंड लास्ट इज कि अष्टांग संग्रह में अब डिटेल में है तो इसमें 150 अध्याय मिलेंगे, 150, ठीक है, 150 अध्याय मिलते हैं। और अष्टांग हृदय में अध्याय कितने मिलते हैं?
120, ठीक है। इतना आपने याद कर लिया कि हृदय इज यंगर देन संग्रह। हृदय 7वीं शताब्दी में वाग्भट ने इसकी रचना की, संग्रह की जो है छठी शताब्दी में वृद्ध वाग्भट ने इसकी रचना की, ठीक है। वृद्ध मतलब संग्रह इज ओल्डर। चरक और सुश्रुत के विचारों को मिक्स करके संग्रह और हृदय बनाया गया, ठीक है। और फिर जो संग्रह है इसको कंसाइज फॉर्म में जब लिखा गया, इसी का जो संक्षिप्त पद्मा, जो संक्षिप्त पद्मय रूप है उसको हम हृदय कहते हैं। अब नेक्स्ट आते हैं कि चैप्टर्स, ठीक है। देखिए अष्टांग संग्रह और अष्टांग हृदय, स्थान सेम है। स्थान कौन से है? सूत्र स्थान है, शारीर स्थान है, निदान स्थान है, चिकित्सा स्थान है और फिर कल्प स्थान है, फिर उत्तर स्थान है, ठीक है। तो इसमें स्थान छह हैं। अब सूत्र स्थान में 40 अध्याय हैं संग्रह में, तो हृदय में 10 कम कर दीजिए, 30 अध्याय हैं, ठीक है। निदान स्थान में संग्रह में 16 अध्याय हैं, ठीक है, और हृदय में भी 16 है। निदान स्थान में दोनों के अध्याय सेम है। शारीर स्थान में संग्रह के 12 अध्याय हैं और हृदय के केवल 6 अध्याय हैं। कल्प स्थान में संग्रह के 8 अध्याय हैं और हृदय में 6 अध्याय हैं। उत्तर तंत्र में संग्रह के 50 अध्याय हैं और इसमें हृदय में इसके आ जाते हैं 40, ठीक है। और चिकित्सा में संग्रह के 24 हैं अध्याय और हृदय के 22 हैं, ठीक है। तो फिर से रिवीजन करते हैं। सबसे पहला सूत्र स्थान 40 अध्याय संग्रह, और कम वाला आपने लेना है हृदय में, हृदय में ज्यादा वाला नहीं आएगा, ठीक है, क्योंकि उसके चैप्टर 120 है, संग्रह के 150 है। तो सूत्र स्थान 40 संग्रह, तो इधर कितने आ गए 30 हृदय में। निदान स्थान और निदान स्थान दोनों के 16-16 सेम है। शरीर स्थान 12 संग्रह में, तो 6 जो है हृदय में। फिर चिकित्सा स्थान में 24 है संग्रह में, तो 22 है हृदय में। फिर उत्तर स्थान में 50 है संग्रह में, तो 40 है हृदय में। तो इस तरह से टोटल चैप्टर्स संग्रह में आते हैं 150 और हृदय में आते हैं 120, ठीक है। अब टीकाएं की अगर बात करें तो केवल एक टीका आपने हजारों बार क्वेश्चंस पूछा गया है इसमें से, बहुत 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 बार, ठीक है। तो एक टीका आपने अष्टांग संग्रह की याद करनी है कि इस पे इंदुकृत एक टीका है जिसका नाम है शशि लेखा, ठीक है। तो अष्टांग संग्रह के ऊपर लिखी प्रसिद्ध टीका इंदुकृत, इंदु ने लिखी थी, उसका नाम है शशि लेखा, ठीक है। और दूसरा है हृदय में आपने तीन टीका याद करनी है and three are all three are very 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 important. पहली क्या है इसमें, सर्वांग सुंदरा, अरुण दत्त ने लिखी है अष्टांग हृदय पर। दूसरी टीका इसमें क्या है, इसमें है आयुर्वेद रसायन, हिमाद्री ने लिखी है। फिर तीसरी क्या है, पदार्थ चंद्रिका, चंद्र नंदन ने लिखी है, ठीक है, चंद्रिका चंद्र नंदन, ठीक है। तो संग्रह पर इंदुकृत शशि लेखा और फिर हृदय पर तीन टीकाएं हैं। सबसे पहली टीका है सर्वांग सुंदरा, ये लिखी है अरुण दत्त ने। फिर सेकंड है इसमें आयुर्वेद रसायन हिमाद्री ने लिखी है। थर्ड है इसमें पदार्थ चंद्रिका चंद्र नंदन ने लिखी है। अब हृदय और जो संग्रह है इसकी विशेषताएं क्या हैं, क्योंकि पहले मैंने आपको बता दिया कि ये चरक और सुश्रुत के विचारों का संकलन है, दोनों के विचारों को मिक्स करके जो बनाया गया है ग्रंथ वो अष्टांग संग्रह है, हृदय है। लेकिन कुछ तो पॉइंट्स होंगे जो वाग्भट ने अपने लिखे होंगे, वो पॉइंट क्या है? देखिए, महामयूरी विद्या है, ये अलग से यहाँ पे वर्णित है, महामयूरी विद्या। अगर आप सिर्फ मयूरी विद्या का आ, मतलब कि सॉल्व करेंगे क्वेश्चन तो उसमें नागार्जुन आएगा, लेकिन महामयूरी विद्या इस विशेषता ऑफ अष्टांग संग्रह एंड हृदय। गुग्गुल का जो मेदोहर वर्णन है, इसका मेदोहर गुण है, ठीक है। पहले इससे पहले तक हम जानते थे कि गुग्गुल जो है ये वातहर है, ठीक है। अलग-अलग हम गुग्गुल यूज करते हैं आयुर्वेदिक प्रैक्टिस में, जैसे कि किशोर गुग्गुल है या फिर जो है सीनाद गुग्गुल है, ठीक है, लाक्षादि गुग्गुल है। तो गुग्गुल का वातहर इफेक्ट हमें पता था, लेकिन यहाँ पे इन्होंने क्या डिस्कवर किया कि गुग्गुल मेदोहर भी होती है, गुग्गुल का मेदोहर गुण जो है इन्होंने वर्णित किया। थर्ड क्या है कि ये कहते हैं कि विष जो है इसका चिकित्सीय उपयोग भी होता है, ठीक है, हम ट्रीटमेंट में भी पॉइजन को यूज करते हैं, वो इन्होंने कहा, ठीक है। फोर्थ क्या है कि शिवा गुटिका का इन्होंने वर्णन किया। फिफ्थ क्या है कि चिकित्सा में एकल औषध का जो वर्णन है, जो प्रयोग है, वो वाग्भट ने बताया, ठीक है, कि कोई एक हर्ब भी चिकित्सा में यूज कर सकते हैं। जैसे हम बहुत सारी प्रॉब्लम्स में केवल अश्व अश्वगंधा भी यूज करते हैं, तो एकल औषध का प्रयोग इन्होंने बताया चिकित्सा में। फिर उसके बाद इसमें है कि विपाक का, ये भी क्वेश्चन आया हुआ है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, बहुत ध्यान से सुनिए। तो विपाक का जो सर्वप्रथम वर्णन है ये भी इन्होंने बताया। फिर उसके बाद नेक्स्ट है कि ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है कि नेत्र रोगों के संदर्भ में पिल्ल रोग का वर्णन इन्होंने किया। तो याद रखिए कि पिल्ल रोग वाग्भट ने बताया, पिल्ल रोग वाग्भट ने बताया, पिल्ल रोग वाग्भट ने बताया। 10, 15, 20 बार इसको रिवीजन कर लीजिए, क्योंकि ये जो लाइन है ना बहुत बहुत पेल पेल के क्वेश्चन में पूछी गई है, ठीक है। तो पिल्ल रोग वाग्भट में बताया, ठीक है। नेक्स्ट है कि ये भी बहुत बार पूछा गया है कि जो शिशुओं में महापदम व्याधि का वर्णन भी वाग्भट ने किया, ठीक है। वैसे इसमें दो शब्द आते हैं, एक तो महापदम है, एक है इसमें पूर्व अनुपल्लव, ठीक है। तो पूर्व अनुपल्लव इतनी बार नहीं पूछा गया, लेकिन महापदम बहुत फ्रीक्वेंटली पूछा गया है, ठीक है। तो महापदम और पूर्व पल्लव, पूर्व अनुपल्लव सॉरी, ये दोनों वाग्भट ने शिशु रोगों में वर्णन किया है। फिर उसके बाद वाग्भट चार प्रकार के हैं। सबसे बूढ़ा वाग्भट है वृद्ध वाग्भट, फिर उसके बाद मध्यम वाग्भट, फिर उसके बाद यंग यानी कि जो है लघु वाग्भट, फिर चौथा कौन सा वाग्भट है, रस वाग्भट, ठीक है। वृद्ध वाग्भट मध्यम हो गया और लघु वाग्भट और रस वाग्भट। और इसमें है कि जो जो वाग्भट है इनको सिंह गुप्त के पुत्र बताया गया है और इन्होंने कहा है कि जो अष्टांग संग्रह है इन्होंने उसको युग अनुरूप संदर्भ बताया है, ठीक है, युग अनुरूप संदर्भ बताया है वाग्भट ने, जो कि सिंह गुप्त के पुत्र थे, ठीक है। और फिर जब वृद्ध वाग्भट की बात की गई तो आपने ये याद रखना है कि अवलोकित के शिष्य थे और साढ़े पाँच सौ, फाइव फिफ्टी ईसा इनका समय था, इनका काल था, ठीक है। तो वृद्ध वाग्भट अवलोकित के शिष्य थे और 550 इनका ईसा काल था, ठीक है। और पॉइंट कोई मिस तो नहीं हो गया, ठीक है, ये सारे पॉइंट्स हैं, ठीक है। मैं आपको फिर से बता देती हूँ, महामयूरी विद्या का वर्णन किया, विष का चिकित्सीय वर्णन किया, फिर उसके बाद चिकित्सा में एकल औषधियों का प्रयोग इन्होंने बताया, फिर मेदोहर गुण जो है गूगल का इन्होंने बताया, फिर उसके बाद इन्होंने नेत्र रोगों में पिल्ल रोग का वर्णन किया, फिर उसके बाद शिशुओं में इन्होंने पूर्व अनुपल्लव और दूसरा कौन सा था, पूर्व अनुपल्लव और महापदम व्याधि का वर्णन किया, फिर उसके बाद इन्होंने शिवा गुटिका का वर्णन किया, फिर उसके बाद वाग्भट चार बताए, चार प्रकार के बताए गए, फिर सिंह गुप्त के पुत्र वाग्भट और उन्होंने जो है सिंह गुप्त के पुत्र वाग्भट उन्होंने अष्टांग संग्रह को योग अनुरूप संदर्भ बताया और जो वृद्ध वाग्भट है उनको अवलोकित के शिष्य बताया गया, साढ़े पाँच सौ ईसा इनका काल बताया गया। फिर हमने इसके स्थान पढ़े, अध्याय पढ़े और अष्टांग संग्रह और हृदय में डिफरेंस और काल पढ़ा, ठीक है। तो दोस्तों आई होप आपको ये बहुत अच्छे से जो है लर्न हो गया होगा। मैंने इसके कुछ नोट्स बनाए हैं, ठीक है। नोट्स आपको जब ये सब्जेक्ट कंप्लीट हो जाएगा तब आपको at low charges, low cost हम आपको नोट्स भी इसके दे देंगे, ऐसी कोई बात नहीं है, ठीक है। तो आई होप आपको ये बहुत अच्छे से आ, समझ में आ गया होगा और अगर कोई क्वेरी है तो मुझे आप उसी टाइम व्हाट्सएप में या फिर यहीं पर मैं कहना चाहूँगी कि आप प्रेफरेबली यहीं पर कमेंट कर सकते हैं, मुझसे पूछ सकते हैं अगर आपकी कोई क्वेरी हो और आपका आंसर जो है मैं उसी टाइम रिप्लाई करने की कोशिश करूँगी। एंड इस लेक्चर को दो तीन बार पढ़िए ताकि आपको अच्छे से याद हो जाए, ठीक है। नमस्कार।